गैलोज साहब तब भी सो रहे थे और अब भी सो रहे हैं आज वो ही बाजपा जिसने मान्य मोदी जी जैसे एक विज़नरी और लोग प्रिय प्रधान मंत्री हमारे देश को दिया है आज याद आ रहा है मुझे 26 एप्रिल 2003 का जब हमने राजस्वमन से चार बुजा मंदिर से परिवर्तन यात्रा पिछले बार चालू की थी कल भी मैं उनके दर्शन करके उनके आशिरवाद को लेकर मैं आपके बीच में यहां आ रही हूँ क्योंकि राजस्थान की जनता से विशेश लगाओ और यहां की महिलाओं का अपार सने और समर्थन जो हमें मिला है वो हम कभी भी भूल नहीं पाएंगे इसी का नतीज़ा है कि पहली बार भारती जनता पार्टी ने बड़ी जोरदार बहुमत से 120 सीट मिले और उसके बाद यहां दर्शन करके गनेशी पे दर्शन करके आशिरवाद हम लोग उने लेकर जब 2003 से लेकर 2023 के सफर करे हैं और आपके छितर के अंदर करे हैं कभी ऐसा नहीं लगा कि हम पराय के बीच में हैं क्योंकि आप लोग उने जो प्यार दिया जो साथ दिया जो आशिरवाद दिया वो हम लोगों को एक पवित्र बंधन एक परिवारिक बंधन में बानने का काम करता है और मैं उसके लिए आप सब को बहुत बहुत अपनी और से आभार प्रकट करना चाहती हूँ आज हमारे बीच में नड़ा जी है मैं ज्यादा समय नहीं लेना चाहती हूँ पर मैं उस बात के उपर आपका ध्यान आकर्शित करना चाहूंगी जिस बात के उपर आप लोग सब का मन लगा हुआ है याद रखना 2018-2013 के अंदर राजस्तान के अंदर ये सरकार आई अशोग गेलोट की तो उसके बाद हमारा विकास अब ठप हुआ उसके बाद आपने हमको 163 सीट दी हमारी सबकार ने एक नए आयाम चुए वो आप लोगों की वज़े से जिसके अंदर हम लोगों ने मिलकर हमारे प्रदेश की तक्दीर को बदलने का काम किया चाहे वो रोड्स में हो चाहे बिज्री में हो चाहे वो पानी में हो चाहे इत्सा के अंदर क्यों नहूं। पर सबसे बड़ी बात, जब इस शेत्र के अंदर दौरा करती थी, तो आपके एक बहुत बड़ी जरूरत उसमें से मेरे पास निकल के आई। इस शेत्र के अंदर, पानी के उपर और सिचाई के उपर, बड़े विवाद चलते थे। कभी पा कर सकते हैं, जिसकी वज़े से इस शेत्र को हम लोग सिचाई का पानी, पीने का पानी, देने का काम हम करें और लोग उसके अंदर जुड़कर अपने तकदीर को अपने हाथ से फिर बना सकें। इसलिए उस समस्या का समाधान करने के लिए हम लोगों ने एक कलपना की, कि आ हमारे लोगों को मिलेगा. यहां इसके बारे में थोड़ा सा आपको कहना चाहूंगी, कि हमारे शाहसन के प्रथम कारिक्राल के अंदर, 25 अगस्त, 2005 के अंदर, हम लोगों ने मद्र प्रदेश के साथ, बाबुलाल जी गौड, जो वा तब मुखे मंत्री थे, उनके साथ हम उनकोंने हस्ताक्षर करके एक समझोता किया थी, कि हमारे बीच की जो नदिया हैं, उसका बटवारा हो, और उसके अनुसार ही हमने ये ERCP की योजना बनाने का काम किया, दुरभाग्य से इसके तुरंत बाद, अशोग एलोग की सरकार आ गई, और ये महत्वपूनब, जो य पानी मिलना था, इसमें आपका जला सवाय मादोपूरो, कोटा, बारा, जालावार, बूंदी, टॉंक, अजमेर, इस ऐसे करके तेरा जले थे, अजमेर से लेके जैपूर तक हम लोगों का इसका फाइदा मिलने वाला था, दो लाख हेक्टेर सिचाई का हमको मिलता, और इर्सीपी की परिकल्पना, और मैं इसको बड़े कैरफूली आपके सामने रखना चाहती हूँ, क्योंकि इधर उधर तोड़ फोड़ नहीं होना चाहिए, जमीन पर उतारने के लिए, हमारी सरकार ने एक मंत्री मंदर की बैठक करके, इसमें इसकी स्वीकृती दिलवाई, भारत सरकार की एक नामी कंपनी जिसका नाम है वैपकॉस, वो मद्यप्रदेश, राजस्थान, इंटर स्टेट बोड़ की बैठक 2005 के अंदर जो निरने लिया गया था, और जो केंद्रिय जलायों की गाइडलाइन 2010 की मापदन के अनुथार, ERCP की DPR तर्यार करने के हम लोग के अंदर 50% निर्भरता पर 3,921 MCM पानी आप लोगों को लगभग 37,000 करोड की खर्चा पे मिलने जा रहा था, वो उस समय की खर्चे के बाद कर रही हूं मैं, उसके बाद उस खर्चे को तुम मुझे मालूम है कि थोड़ा बढ़ गया होगा, बजट वर्च 2017-18 और 2018-19 के अंदर हम लोगों ने इसके गोशना भी कर दी थी, उस समय नवनेरा बराज और इसरदा बांध, ये थोड़े अलग थे, परन्तो नवनेरा बराज और इसरदा बांध का हम लोगों ने काम चालू कर दिया था, अब नवनेरा बराज का काम पूरा होने जा रहा है और इसरदा का जो बांध है वो अभी भी निर्माना दीन है, मैं मानती हूँ कि उसके उपर थोड़ा सा ध्यान और दिया जाता, तो जिस तरीके से नवनेरा बराज अब सम्पूर्ण होने जा रहा है, उसी तरीके से इस इसरदा पानी को इसरदा के बान को complete हो जाना चाहिए था ताकि इस पूरे इलाके के पानी में कोई अवरोध नहीं आता इस परियोजना के अंदर हम करीबन 1536 करोड रुपे और रेड़ी इसमें खर्च हो चुके हैं फिर वर्तमान कांग्रे सरकार के पिछले चार साल के अंदर ERCP के अंदर कोई भी गंभीर प्रयास नहीं किया इसके कारण जो परियोजना की लाब इन 13 जिलाओं के अंदर मिलना चाहिए था वो हम लोगों को नहीं मिला इस परियोजना को जान बूज कर अब विवादित बनाने का काम किया है जबकि मद्यप्रदेश और राजस्थान के बीच जल बटवारे को लेकर समझोता पहले ही हो चुका था मद्यप्रदेश ने तो इस समझोते के आधार पर 2017 के अंदर दो बांद मोहनपुरा और कुंडालिया बना लिए जिससे दो लाग 25,000 हेक्टेर सिचाई और पैजल उपलब्द हो रहा है इनका अगला तीसरा बांद भी अभी बहुत ही जल्दी काम हो जाएगा उसका भी काम चल रहा है पाटनपुरा के अंदर वो भी निर्माना दीन है वो हो जाएगा बहुत जल्दी गैलोज साब तब भी सो रहे थे और अब भी सो रहे हैं मैं आप सब को ये इतना ही विश्वास दिलाना चाहती हूँ कि हम सब यहां बैठे हुए है कि राजस्तान के हिस्से का जो बून्द बून्द पानी है हम उसे कम नहीं होने देंगे और इसके लिए परन्तु जनता का जो हित है वो हमेशा हमारे सब के लिए सर्वोप्री है पर इनको जो है न इनको जनता का हित नहीं वो कभी नहीं हुआ अपने हित के मतलब रखते हैं ये लोग उनको जनता के हित से कोई मतलब नहीं है खूद के हितों से ही मतलब रखते हैं और आखिर मैं इसलिए मैं आपको यह कहना चाहती हूँ हम सब इतना ही कहेंगे कि राजस्तान के हितों के उपर कुठारागात नहीं होगा हम लोगों को एक साथ मिलकर एक ही आवास के अंदर आगे बिटके चलना पड़ेगा हमें कमल को खिलाना होगा और भारती जंता पार्टी को लाना होगा इसी विश्वास के साथ मैं आप सब लोगों को बहुत सारा प्यार और बहुत सारा धन्यवाद देना चाहती हूँ एक जोड़ार नारा मेरे साथ जै जै राजस्तान जोड़ से बोलो भाई ऐसे नहीं चलेगा जै जै राजस्तान सबको मेरा बहुत सारा धन्यवाद जै जै राजस्तान